हिंदू धर्म में प्रदोष व्रत का विशेष महत्व है। वहीं आपको बता दें कि हर माह में प्रदोष व्रत दो बार पड़ते हैं, लेकिन प्रदोष व्रत शनिवार के दिन पड़ता है तो उसे शनि त्रयोदशी के नाम से जाना जाता है। इस साल सावन का अंतिम प्रदोष व्रत 17 अगस्त को रखा जाएगा। वहीं इस दिन शनिवार है, इसलिए इसे शनि प्रदोष व्रत कहा जाएगा। वहीं यह सावन का अंतिम प्रदोष व्रत होगा। शनि प्रदोष पर पूजा करने से भगवान शिव और शनिदेव दोनों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। आइए अब जानते हैं तिथि और शुभ मुहूर्त। वैदिक पंचांग के अनुसार सावन माह के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि का आरंभ 17 अगस्त की सुबह आठ बजकर चार मिनट पर हो रही है। वहीं इसका अंत 18 अगस्त सुबह पाँच बजकर बावन मिनट पर होगा। वहीं आपको बता दें कि प्रदोष व्रत में शाम की पूजा का विशेष महत्व है, इसलिए प्रदोष व्रत 17 अगस्त 2024 को शनि प्रदोष व्रत रखा जाएगा। आइए अब जानते हैं प्रदोष व्रत पूजा का शुभ मुहूर्त। पंचांग के मुताबिक प्रदोष व्रत की पूजा का शुभ मुहूर्त संध्याकाल छः बजकर संतावन मिनट से शुरू होकर रात नौ बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा। इस बीच में आप भगवान शिव और शनिदेव की पूजा अर्चना कर सकते हैं। आइए अब जानते हैं इस दिन कौन से दो शुभ योग बन रहे हैं। शनि प्रदोष व्रत के दिन प्रीति योग बन रहा है। ये योग सुबह से शुरू होकर सुबह दस बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। वहीं इसके बाद आयुष्मान योग शुरू हो जाएगा, जो 18 अगस्त सुबह सात बजकर बावन मिनट तक रहेगा। ज्योतिष अनुसार इन योगों में पूजा करने का व्यक्ति को दो गुना फल प्राप्त होता है। आइए अब जानते हैं शनि प्रदोष व्रत का क्या महत्व है। शनि प्रदोष व्रत पर पूजा करने से शनि और भगवान शिव की विशेष कृपा प्राप्त होती है। साथ ही इस व्रत को करने से मानसिक परेशानी और चंद्र दोष से मुक्ति मिलती है और नौकरी में पदोन्नति, दीर्घायु, शनि की कृपा मिलती है। वहीं सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। साथ ही जिन लोगों की कुंडली में राहु केतु और काल सर्प दोष है तो इस दिन व्रत रखने से उनको दोष के अशुभ प्रभाव से मुक्ति मिलती है। आशा करती हूँ आपको ये जानकारियाँ अच्छी लगी होंगी और ऐसे ही तमाम व्रत त्यौहार पूजा पाठ से जुड़ी हुई जानकारियों के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती समय निकाला, इसके लिए तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।